एक लड़का था, वो काफी गरीब था, उसके पास ना तो कुछ खाने को था और ना ही रहने को घर था, वो अपने दोस्त के घर रहा करता था, उसने एक छोटी सी कमपनी में पैंटिंग का काम करना शुरू कर दिया, धीरे धीरे उसके पास काफी पैसे भी हो गये, बाद में वो काफी धनी भी हो गया, लेकिन अभी भी उसके अंदर कुछ कमी का एहसास होता था, जब वो छोटा था तभी उसके माता-पिता इस दुनिया से चले गये थे, उसने कभी प्रेम को नहीं जाना था, एक दिन जब वो अपने किसी काम से बहार गया था, तो उसे एक लड़ लड़की वहां से चली गई, कुछ दिनों तक यह लड़का उस लड़की को खोजता रहा लेकिन वो लड़की ना मिली, लेकिन नियती ने उस लड़की से इस लड़की को मिला दिया, वो लड़की इस लड़के के घर काम की तलाश में आई थी, लड़की ने लड़की को त लड़का भी जान गया था कि यह लड़की हमें गूंगा समझती है, इसके साथी साथ यह लड़की समझ गई थी कि यहां लड़का इस घर का नौकर है ना कि मालिक है, अब जब भी यह लड़का उस लड़की के पास जाता तो गूंगा बन जाता है, दीरे दीरे वह लड़की इस लड़के पर काफी रहम खाने लगी, अब उसे इस लड़के के लाचारी पर प्यार होने लगा, लेकिन फिर वह लड़की एक बात से डर कर पीछे हट जाती थी, इस लड़की के भी माता पिता बच्पन में ही मर चुके थे, इस लड़की को इसके चाचा ने पाला था और और वह चाहता था कि वह जब तक जिन्दा रहे यह लड़की उसके खाने और पीने का पैसा दे लड़की का प्रेम हद से भी बाहर जाने लगा लड़के के एक खासी पर भी वो लड़की दोड़े उस लड़के के पास पहुंच जाती थी अब लड़का भी समझ गया कि इस लड़की को मुझसे प्रेम हो गया है लड़का भी बहुत ज्यादा उस लड़की से प्रेम करता था उसने पहले लड़की के बारे में सब कुछ पता किया जब उसे सब पता चल गया तो वो बहुत रोने लगा क्योंकि उसने गुंगे होने का जूट बोला था अब वो दिनों रात रोने लगा लड़की अपने सैलरी में से लड़के की इलाज करवाने को कहती थी एक दिन सुबह ही उस लड़की को पता चला कि वो लड़का हॉस्पिटल में भरती है वो दौरते हुए जब हॉस्पिटल में पहुँची तो उसने देखा कि लड़का बैड पर बेहोश पड़ा है उसके आसपास काफी मशीन लगी हुए थी जब लड़की डौक्टर के पास पहुची तो वहाँ पर डौक्टर ने उसे बताया कि लड़का आप बोल नहीं सकता है उसने अपनी जीब को कटाने की कोशिश की है इसके साथ ही उस डौक्टर ने उस लड़की को एक पत्र दिया उस पत्र में लिखा था मैं एक काफी धनी लड़का हूँ जिस घर में तुम काम करती हो उस घर की मालिक मैं ही हूँ लेकिन इसके साथ ही मैंने तुमसे एक बहुत बड़ा ज्जूट बोला है कि मैं एक गुनगा हूँ अब इस जूट का प्रायश्चित करने के लिए मैं ऐसा काम करने जा रहा हूँ इसके साथ ही तुम मेरे घर से मेरे मैनेजर से पैसों को लेकर अपने चाचा को दे देना और एक नई जिन्दगी की शुरुवात करना अगर हो सके तो मुझे माफ कर देना तुम्हारा दोशी इस पत्र को पढ़ने के बाद उस लड़की के आँखांसू से भराए वो दोरते हुए मंदिर में गई उसने भगवान के सामने कसम खाया कि जब तक वो लड़का बोलने नहीं लगता है तब तक वो कुछ नहीं खाएगी भले ही वो मर क्यूं न जाए इधर दॉक्टर भी उस लड़के की इलाज कर रहे थे इश्वर ने दोनों के मन की बात काबूल कर लिए और अब लड़का बोलने लगा लेकिन वो अपनी याददाश्ट को खो गया अब उसे कुछ भी नहीं याद था अब इसके बाद लड़की ने उसके याददाश्ट के लिए काफी कुछ किया लेकिन याददाश्ट ना आ सका